BAGBHAN हिंदी film समीक्षा। BAGBHAN 2003 की एक भारतीय हिंदी भाषा की ड्रामा film है, जिसका निर्देशन RAVI Chopra ने किया है, जो B R Chopra द्वारा सहलिखित और निर्मित है। यह एक बुजुर्ग दंपति की कहानी है, जिसमें Amitabh Bachchan द्वारा अभिनीत Raj और HEMA MALINI द्वारा अभिनीत Pooja शामिल हैं, जिनकी शादी को 40 साल हो चुके हैं। Raj के सेवानिवृत्त होने के बाद वे अपने चार बेटों के साथ फिर से मिलते हैं ताकि चर्चा कर सकें कि उनका समर्थन कौन करेगा। कोई भी बेटा माता-पिता दोनों की देखभाल नहीं करना चाहता है, जिससे Raj और Pooja अलग-अलग रहते हैं। BAGBAN की कल्पना निर्माता और सहलेखक B R Chopra ने 1960 के दशक में यूरोप भर में अपनी यात्रा के दौरान की थी, जब वह एक सेवानिवृत्ति घर गए थे और घर वालों की कहानी से प्रेरित थे। यह film तमिल film वरावु नल्ला उरावु पर आधारित है। हालांकि पटकथा 1973 में समाप्त हो गई थी, चोपड़ा ने दशकों तक उत्पादन शुरू नहीं किया क्योंकि वह अन्य परियोजनाओं में व्यस्त थे। इसे पुनर्जीवित करने के बाद सिनेमेटोग्राफर वरुण मुखर्जी के साथ जुलाई 2002 में film सिटी में शूटिंग शुरू हुई। BAGBAN का संगीत आदेश श्रीवास्तव और उत्तम सिंह ने तैयार किया था, जिसके बोल समीर ने लिखे थे। film का प्रीमियर हुआ लीड्स इंटरनेशनल film फेस्टिवल 2 अक्टूबर 2003 को और अगले दिन दुनिया भर में रिलीज हुई। BAGBAN साल की पांचवीं सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय film थी। इसे आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली, बच्चन और मालिनी के अभिनय की प्रशंसा की गई, लेकिन film की कहानी और मुख्य अभिनेताओं के बीच की केमिस्ट्री की आलोचना की गई। हालांकि उन्हें जोड़ी नंबर एक के लिए स्क्रीन अवार्ड मिला और बच्चन और मालिनी को उनचासवें फिल्मफेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए नामांकित किया गया। टेलीविजन चैनलों पर प्रसारण के माध्यम से वर्षों से इसने कल्ट स्टेटस प्राप्त किया है। Raj और उनकी पत्नी Pooja की शादी को 40 साल हो चुके हैं और उनके अपने चार बेटे हैं, अजय, संजय, रोहित और करण। उनका एक दत्तक पुत्र आलोक भी है, जिसे अर्पिता से प्यार हो जाता है। Raj अनाथ आलोक को अपने बेटे की तरह पालते हुए पैसे और शिक्षा प्रदान करता है। अब सफल आलोक अपनी मदद के कारण Raj की पूजा करता है। Raj सेवानिवृत्त हो जाता है और खुद का समर्थन नहीं कर सकता है। वह और Pooja अपना घर छोड़ने का फैसला करते हैं।
वे अपने बच्चों के साथ रहना चाहते हैं, जो अनिच्छुक हैं। बच्चे अपने माता पिता को विभाजित करने का फैसला करते हैं, प्रत्येक अगले छह महीनों के लिए लड़कों में से एक के साथ रहता है। उन्हें लगता है कि उनके माता पिता प्रस्ताव को अस्वीकार कर देंगे और अपने घर में रहेंगे। हालाँकि Raj और Pooja अनिच्छा से प्रस्ताव स्वीकार करते हैं। वे अपने बच्चों द्वारा अलगाव और खराब उपचार को सहन करते हैं। Raj पहले संजय के साथ रहता है और फिर रोहित के साथ, Pooja पहले अजय के साथ रहती है और फिर करण के साथ। जबकि वह संजय के साथ रह रहे हैं, Raj को एकमात्र स्नेह उनके पोते राहुल से मिलता है। अपने बच्चों द्वारा उनके साथ किए गए व्यवहार से दुखी Raj लिखते हैं कि कैसे उन्होंने अपने बच्चों के सपनों को पूरा किया और बदले में उनका इलाज किया। वह अपनी पत्नी के लिए अपने प्यार और उनके अलगाव के कारण होने वाले दर्द के बारे में भी लिखता है। Raj का लेखन अंततः एक उपन्यास बन जाता है। Pooja को अजय, उसकी बहू किरण और उसकी पोती पायल गालियां देते हैं। पायल हालांकि पश्चाताप करती है जब Pooja उसे अपने प्रेमी द्वारा बलात्कार से बचाती है और Pooja को प्यार से बरसाती है। छह महीने बाद ट्रेन बदलते हुए Pooja और Raj विजयनगर में एक साथ समय बिताते हैं। उनका सामना आलोक से होता है जो उन्हें अपने घर लाता है और उनकी देखभाल इस बात से कहीं बेहतर करता है कि उनके बेटों ने उनके घरों में उनके साथ कैसा व्यवहार किया था। Raj को पता चलता है कि उसके लेखन को BAGBAN के रूप में प्रकाशित किया गया है, जिसका नाम हेमंत के नाम पर रखा गया है, जो एक कैफे मालिक है, जिससे उसने संजय के साथ रहने के दौरान दोस्ती की थी। उसने कपिल और निल्ली नाम के दो किशोरों से भी दोस्ती की, जो अक्सर कैफे में जाते थे। उपन्यास सफल होता है, Raj को खुद को और Pooja का समर्थन करने के लिए आवश्यक धन देता है। यह जानते हुए कि उपन्यास की लॉन्च सफलता के कारण उनके माता-पिता उनसे अधिक कमा रहे हैं, चारों बेटे माफी के लिए अपने पुस्तक समारोह कार्यक्रम में जाने की योजना बनाते हैं। राहुल और पायल को छोड़कर हर कोई उस दर्द के कारण जाता है जो उनके दादा दादी ने झेला है, और यह कि चार बेटे केवल अपने पैसे के लिए वहां जा रहे हैं, माफी के लिए नहीं। उनके बेटे अपने माता-पिता से उन्हें माफ करने के लिए कहते हैं, अपनी पत्नियों के साथ एक पुस्तक समारोह में भाग लेते हैं।
Raj और Pooja ने चार बेटों को माफ करने से इनकार कर दिया, हालांकि, और उनके कारण हुए दर्द के लिए उन्हें अस्वीकार कर दिया। Raj और Pooja को राहुल और पायल दोनों द्वारा संपर्क किया जाता है और आलोक और अर्पिता के मुस्कुराते हुए खुशी से उन्हें गले लगा लेते हैं।